जय हिंद दोस्तों, मैं ashu gaur आप सभी का स्वागत करता हूं। और number system की हमारी ये क्लास चल रही है अभी, और आज का टॉपिक है हमारा शेषफल प्रमेय, Remainder theorem। तो Remainder theorem क्या होता है ये अभी आपको पाँच मिनट के अंदर समझ में आ जाएगा। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है Remainder theorem। ठीक है, तो वही ये कोई सबने ये फॉर्मूला कभी ना कभी तो देखा ही होगा। जैसे क्या है कि dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. अब देखो, अगर इसे आसानी से समझोगे, भाज्य बराबर किसके होगा, भाजक गुना भागफल प्लस में शेषफल। ठीक है, जैसे ये होता है कि यहाँ पे क्या आएगा आपका भाज भाजक, जिससे भाग देते हैं भाजक, भाज्य, और ये क्या भागफल। ठीक है, और यहाँ पे कटने के बाद जो लास्ट में रह जाता है वो क्या है, शेषफल। ठीक है भाई, तो ये जो भाग करने की विधि है, ये भाग की विधि, इसी से मान लो आपको क्या दे दिया जाए, भाज्य आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है, भाज्य आपसे पूछ लिया और भागफल दे दिया, शेषफल दे दिया और भाजक दे दिया, तो आपको क्या ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। ठीक है, ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है और उसके बाद हम क्या बता देंगे, भाज्य निकाल के बता देंगे। यही क्या होती है Remainder theorem। अब इससे क्या होता है, क्वेश्चन और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं अलग अलग टाइप के। ठीक है, तो पहले एक क्वेश्चन यहीं से करते हैं। ये हम्म ये रहा क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन क्या है, यदि भाजक भागफल का छः गुना और शेषफल का तीन गुना है, यदि शेषफल इक्कीस है तो लाभांश ज्ञात कीजिए। मतलब यही भाज्य, भाज्य इंग्लिश में देखो इसे एक बार। If the divisor is six time of quotient and remainder is three times of quotient, if remainder is twenty one, find the dividend. तो हमें क्या बताना है, डिविडेंड निकाल के बताना है। तो देखो अभी जो ये ऊपर फॉर्मूला बताया आपको, ये वाला formula, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. भाज्य क्या होगा, भाजक गुना भागफल प्लस शेषफल। ठीक है, इसी फॉर्मूले का यूज करना है। तो भाज्य बराबर किसके आएगा, भाजक, भाजक और शेषफल भागफल का तीन गुना है यदि शेषफल, अच्छा इसमें शेषफल दिया इक्कीस, तो एक बात बताओगे मुझे, अगर शेषफल इक्कीस है तो भागफल कितना होगा, ये क्या लिखा है इसने, शेषफल भागफल का तीन गुना है, शेषफल जो है भागफल का तीन गुना है, तो भागफल क्या हो जाएगा भाई, जो ये शेषफल है ना ये तीन गुना है, तो भागफल क्या हो जाएगा इसका एक बटा तीन। ठीक है, तो भागफल बराबर किसके आ जाएगा, सात के। ठीक, उसके बाद इसने क्या कहा, यदि भाजक भागफल का छह गुना है और भाजक जो है भागफल का छह गुना है, जो भाजक है वो इसका छह गुना होगा, तो सात का छह गुना करोगे कितना आ जाएगा, सात छंग बयालीस। इतनी बात समझ में आई। ठीक है, अब इसके बाद भाज्य पूछा इसने, भाज्य बराबर क्या होगा, भाजक बयालीस गुना भागफल सात और प्लस में क्या, रिमाइंडर। ठीक है, तो भाई कितना आंसर आ जाएगा, इसकी कैलकुलेशन करोगे, सात दूनी चौदह, एक सात चौक अट्ठाईस और एक उनतीस प्लस इक्कीस, तो ये कितना आ गया भाई आपका पाँच एक तीन, तीन सौ पंद्रह, ये इसका जो है राइट आंसर होगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन सिर्फ इसी फॉर्मूले पे बेस्ड था, जो पहले ही अभी बताया ना फॉर्मूला, उसी पे। एक बार और समझेंगे इसे क्या कहा है। देखो इसमें यदि भाजक भागफल का छः गुना और शेषफल भागफल का तीन गुना है, मतलब जो ये शेषफल है ना ये भागफल का तीन गुना है, तो भागफल कितना हो जाएगा सात। ठीक है, और भाजक जो है भागफल का छः गुना है, इसका छः गुना मतलब बयालीस। ठीक है, अब आप यहाँ से निकाल लोगे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या है। अगला सवाल है भाई, two positive number differ by 2001। ठीक है, when the large number is divided by the smaller number the quotient is nine and the remainder is forty one, the sum of the digits of the large number, जो बड़ी संख्या है उसकी डिजिट का सम हमें बताना है। ठीक है, दो संख्याएं हैं, कोई भी धनात्मक संख्या है, जिनका अंतर कितना दे दिया इसने ए माइनस बी, उनका अंतर कितना दे दिया भाई इसने 2001। ठीक है, तो ये कह रहा है कि जब बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है, तो देखो इसमें ए बड़ी संख्या बी छोटी संख्या, लिख लो साइड में ए बड़ी बी छोटी। अब जब मैं छोटी संख्या से बड़ी संख्या ए को विभाजित करता हूँ, ठीक है, विभाजित करने पर भागफल तो आता है नौ, ठीक है, और शेषफल इकतालीस बचता है। शेषफल कितना बचा फोर्टी वन। तो क्या तुम यहाँ से ये बी का मान नहीं निकाल सकते? अभी तो बताया भाज्य बराबर क्या होगा, बी बराबर किसके होगा। पेन क्यों नहीं चल रहा, शिट। हम्म, हाँ, तो ये बी बराबर किसके आ जाएगा, बी बराबर, सॉरी बी नहीं निकालना मैं, ए निकालना यहाँ से। ए बराबर किसके आएगा, ए बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी गुना में नौ और प्लस में इकतालीस। ठीक है भाई, तो ए का मान क्या आ जाएगा, नौ बी प्लस इकतालीस। ठीक है, तो ए का मान ये आ गया। अब इसे उठा के यहाँ पे रख दो इस इक्वेशन में, जो ये पहले ये थी ना ए माइनस बी, यहाँ पे रख दोगे तो किसका वैल्यू आ जाएगा, हम्म, दोनों का मान निकाल सकते हैं। उसने पूछा बड़ी संख्या के अंकों का योग क्या होगा। बड़ी संख्या क्या है हमारी ए, तो ए का मान निकालना है। तो यहाँ से पहले बी निकाल लोगे तुम, रखो भाई यहाँ पे ए की जगह पे क्या रखेंगे अब, nine B plus forty one minus B बराबर दो हज़ार एक। यहाँ पे कितना बचेगा आठ बी बराबर, ये उधर चला जाएगा माइनस कितना बचा उन्नीस सौ साठ, और आठ से काट दोगे सर आठ दूनी सोलह, छत्तीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पंजे चालीस। तो बी की वैल्यू क्या आ गई दो सौ पैंतालीस। बी का मान कितना आ गया भाई दो सौ पैंतालीस। ठीक है, अब जो दूसरी संख्या यहाँ पे ए होगी, ए क्या आ जाएगी भाई, दोनों का अंतर कितना है दो हज़ार एक, तो ए बराबर क्या आ जाएगा, इसमें दो हज़ार एक में जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा भाई दो हज़ार दो सौ छियालीस। अब उसने पूछा क्या है हमें हमारे से कि बड़ी संख्या के अंकों का योग क्या होगा। बड़ी संख्या के अंकों का योग, बड़ी संख्या क्या है हमारी ए, अब इसके अंकों का योग पूछ रहा है तो दो और दो चार और चार आठ, आठ और छः चौदह, कितना आ गया भाई चौदह, फोर्टीन इसका आंसर होगा। अगला सवाल है, when a number x is divided by a divisor, it is seen that the divisor is equal to 4 times of the quotient and double the remainder. If the remainder is 80 then the value of x is। ठीक है, जब एक संख्या, ये कह रहा है कि एक संख्या x को एक भाजक से विभाजित किया जाता है तो यह पाया जाता है कि भाजक जो है वो बराबर भागफल का चार गुना और शेषफल का दुगना, और शेषफल दे दिया इसने अस्सी, तो अगर शेषफल अस्सी है, ठीक है, तो भागफल का चार गुना शेषफल का दुगना है। भाजक जो है वो क्या है, शेषफल का दुगना, तो भाजक कितना आ जाएगा भाई, शेषफल का दुगना यानी कि एक सौ साठ। ठीक है, उसके बाद क्या कहा कि भाजक बराबर है भागफल का चार गुना, तो भागफल कितना आ जाएगा यहाँ पे, ये जो है भागफल का, भाजक जो है भागफल का चार गुना है, ये जो है चार गुना है भागफल का, तो भागफल कितना रह जाएगा, इसका एक बटा चार कर दोगे चालीस, चार चौक सोलह, चालीस हो गया। तो अभी हमारे से पूछ रहा है कि वह संख्या क्या होगी, तो अब निकाल दोगे तुम आराम से संख्या, तो क्या होगा भाई, भाज्य बराबर भाजक एक सौ साठ गुना में चालीस और प्लस में क्या, शेषफल, शेषफल कितना है हमारा अस्सी। ठीक है, तो क्या आ जाएगा भाई, सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ सौ प्लस अस्सी बराबर किसके आ गया भाई, चौंसठ सौ अस्सी। ये इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, on dividing a certain number by 342 we get 47 as remainder. If the same number is divided by 18 what will be the remainder. ठीक है, क्या कह रहा है कि यदि किसी संख्या को 342 से विभक्त किया जाता है तो शेषफल सैंतालीस होता है। यदि उसी संख्या को 18 से विभक्त किया जाता है तो शेष क्या होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का क्वेश्चन भी पूछा जाता है पेपर में बहुत। तो आपको जब भी ऐसा कुछ कोई क्वेश्चन दिया जाएगा तो सबसे पहले आपको क्या देखना है कि जब जिस संख्या से हमने पहले विभाजित किया और जिस संख्या से हमें बाद में विभाजित करने को कह रहे हैं, पहले ये चेक कर लो कि क्या बाद वाली संख्या से पहले वाली संख्या कट रही है क्या। तो 342 बटे में अट्ठारह, ठीक है, तो नौ दूनी अट्ठारह, नौ नौ तिया सत्ताईस, बच गया कितना बयालीस, नौ नहीं सॉरी नौ तिया सत्ताईस, बच गया कितना बहत्तर, नौ अट्ठे बहत्तर और दो से कट गया उन्नीस बार, मतलब ये वाली संख्या जो है इससे कट रही है, अट्ठारह से जो है तीन सौ बयालीस कट रहा है। इसका मतलब अब बस हमें ये जो शेषफल है ना इसे ही भाग देना पड़ेगा, बस सैंतालीस को भाग कर दोगे फिर किससे, अट्ठारह से, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन, अठारह दूनी छत्तीस, बच गया कितना चार सात ग्यारह, कितना शेषफल बच गया भाई ग्यारह। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ठीक है, एक बार और समझो इस सवाल को, कहना क्या चाहता है ये। जब भी कोई ऐसा क्वेश्चन होगा किसी संख्या से विभाजित किया जाता है तो शेषफल सैंतालीस बचा, और यदि उसी संख्या को 18 से कह रहा है कि 18 से जब विभाजित करेंगे तो शेषफल क्या होगा, तो पहले क्या करो ये देख लो कि ये जो 342 है ये 18 से कट रहा है क्या। ठीक है, अगर ये 18 से कट जाएगा तो उसके बाद क्या करना, बस वैसे ये हमेशा कटता ही है, क्वेश्चन ही ऐसा आता है पेपर में, हमेशा कटेगा ये। तो फिर आपको बस करना क्या है, जो शेष है, जो शेषफल है यहाँ पे <coughs> जो भी हमारा शेषफल बच रहा है सैंतालीस, बस उसको क्या करोगे, उसको 18 से डिवाइड कर दोगे और फिर उसने पूछा है शेषफल क्या होगा, तो शेषफल निकल जाएगा। अट्ठारह से कटोगे, अट्ठारह दूनी छत्तीस, बचेगा कितना भाई यहाँ पे एक, और इधर भी एक, ग्यारह, यही इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी संख्या, ये संख्या हर जगह ही गलत टाइप हो रहा, यदि किसी संख्या को तेरह से विभाजित किया जाता है तो शेष ग्यारह होता है, क्या इस संख-, हम्म, क्या इस संख्या के दुगने के वर्ग को, क्या कह दिए यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो रहा लिखने में, इंग्लिश में पढ़ो एक बार। If a number is divided by thirteen leaves remainder eleven, if the twice of square of this number is divided by the same divisor find the remainder. अब कह रहा है कि उसी संख्या से जब इसके, हाँ, if the twice of square, दुगने के वर्ग को, if the twice of square of this number, हाँ, संख्या के वर्ग के दुगने को, दुगने के वर्ग को, सॉरी, दुगने के वर्ग को जब उसी संख्या से भाग दिया जाता है तो रिमाइंडर क्या बचेगा। अब देखो एक बात, इससे पहले एक कॉन्सेप्ट समझोगे थोड़ा सा, अभी इस क्वेश्चन पे दोबारा आएंगे, पहले कुछ बात समझो जो मैं बताना चाह रहा हूँ। देखो मान लो कोई भी संख्या है, मैंने एक संख्या ली पाँच, मैंने इसे पाँच को दो से विभाजित किया, ठीक है, दो से भाग दिया, दो से भाग देने के बाद भाई क्या बचेगा, दो दूनी चार, बचेगा कितना शेषफल, एक, ठीक है। अब मैंने इस संख्या को दुगना कर दिया, संख्या का दुगना, संख्या का दुगना कर दिया मैंने दस, ठीक है भाई। अब इस दस को भी मैंने किससे, दो से ही विभाजित किया, दो से ही भाग करो, ठीक है। तो जब संख्या के दुगने को दो से विभाजित किया तो दो पंजे दस, पूरा पूरा कट गया, रिमाइंडर क्या बचा, जीरो, ठीक है, रिमाइंडर क्या बचा, जीरो। अगर मैं संख्या का तीन गुना ले लूँ, संख्या का तीन गुना पंद्रह, पंद्रह को उसी, उसी भाज्य, उसी भाजक से, सॉरी, उसी संख्या से मैं क्या करूँ, भाग दूँ दो से ही, तो क्या बचेगा, दो सते चौदह, रिमाइंडर क्या बच गया, एक, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, शेषफल एक बचा। अब देखो जो ये शेषफल बचे हैं, ठीक है, यहाँ पे जीरो, फिर यहाँ पे एक। अब जैसे इसने कहा था कि मैंने संख्या को क्या करा, यहाँ पे तो दुगुना कर दिया और यहाँ पे संख्या को क्या करा हमने, तीन गुना कर दिया। अब अगर जब भी ऐसा बोलेगा कि संख्या को दुगुना तिगुना कर दो, तो अगर हम सिर्फ इसके, सॉरी, सिर्फ इसके रिमाइंडर को, जो इसका शेषफल बचा, जैसे फर्स्ट केस में क्या बचा था एक, तो जब भी ये संख्या को दुगुना करने की बात करेगा तो तुम सिर्फ शेषफल को दुगुना कर दो। जैसे मैं एक को दुगुना करूंगा दो, अब इस दो को दो से ही भाग करना इसी संख्या से, तो क्या बचेगा, दो ही कम दो, क्या बचा शेषफल जीरो, और जीरो ही यहाँ पे आ रहा था, ठीक है। फिर इसने क्या किया, संख्या को तीन गुना कर दिया पंद्रह, ठीक है, तो फिर कितना रिमाइंडर आया यहाँ पे, शेषफल एक। अब देखो मैं अगर सिर्फ इसके शेषफल को तीन गुना कर दूं, शेषफल को तीन गुना कर दूं तीन, अब इसे भाग करूं मैं अगर संख्या से, तो कितना आएगा भाई, दो ही कम दो, शेषफल कितना आया एक, ठीक है। तो शेषफल यहाँ पे कितना आया एक, यहाँ पे भी एक ही आ रहा था। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है भाई कि जब भी ये हमें किसी संख्या को दुगना या तिगुना करने की बात कहेगा या संख्या में कुछ जोड़ देगा या घटा देगा, तो आपको वही काम किसके साथ करना है, शेषफल के साथ। शेषफल के साथ भी वही काम करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। जैसे क्या करें ये, बोल दे यदि किसी संख्या को, मान लो कोई संख्या सात है, इसने बोला किसी संख्या को पाँच से विभाजित किया जाता है, पाँच से भाग दिया जाता है, तो शेषफल कितना आएगा भाई, पाँच ही कम पाँच, शेषफल कितना आ गया भाई यहाँ पे दो। अब ये कह रहा है कि संख्या के वर्ग को, संख्या का क्या कर दो, वर्ग, ठीक है, जब संख्या के वर्ग को उसी संख्या से विभाजित किया जाएगा, अब संख्या का वर्ग कितना आएगा, सात सती उनचास, अब इसे भाग करा जाएगा उसी संख्या से पाँच से ही, तो शेषफल कितना बचेगा, पाँच नम पैंतालीस, शेषफल कितना बच गया भाई, चार, ठीक है, कितना आया शेषफल हमारा, चार, ठीक है। अब अगर मैं क्या कह रहा था कि मैंने बताया था कि जो संख्या के साथ कर रहा है, अगर तुम वही शेषफल के साथ कर दोगे तब भी आंसर आ जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे भाई, इसने क्या किया था, संख्या का वर्ग, तो दो का वर्ग करो, दो का वर्ग कितना आ गया, चार, और जब चार को पाँच से ही विभाजित करोगे तो पाँच की कितनी बार चलेगी, जीरो बार, तो शेषफल कितना आ गया यहाँ पे, चार, और यहाँ पे भी चार ही आ रहा था, ठीक है, यहाँ पे भी क्या आ रहा था, चार ही शेषफल आ रहा था। तो इससे क्या बात समझ में आई, जब भी कोई किसी संख्या को दुगना करेगा तो तुम शेषफल को दुगना कर दो, संख्या में कुछ जोड़ेगा तो शेषफल में जोड़ दो, संख्या में से कुछ घटाने की बात करेगा तो शेषफल में घटा दोगे, ठीक है। संख्या का वर्ग कर रहा तो आप शेषफल का वर्ग कर दो, तो आंसर आपका वही आएगा जो संख्या के साथ करने पे आएगा वही शेषफल के साथ करने पे आएगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी पेपर में पूछे जाते हैं। अब देखेंगे एक बार ऊपर क्वेश्चन क्या था, जैसे क्वेश्चन था यदि किसी, हाँ, यदि किसी संख्या को तेरह से विभाजित किया जाता है तो शेषफल ग्यारह आता है। भाई क्या कर रहा है कि संख्या को जब तेरह से विभाजित किया जाता है, तेरह से विभाजित किया जाता है किसी संख्या को, कोई भी संख्या है, तो शेषफल कितना आता है, शेष आता है भाई हमारा ग्यारह, शेषफल कितना बचा ग्यारह। अब कह रहा है कि यदि इस संख्या के दुगने के वर्ग को, संख्या के दुगने के वर्ग को, अब संख्या तो मुझे पता ही नहीं, संख्या जब पता ही नहीं तो उसका क्या तो मैं दुगना करूँ क्या उसका वर्ग करूँ। लेकिन मैंने अभी क्या बात बताई थी, जो संख्या के साथ कहेगा करने को वही तुम किसके साथ कर दो, शेषफल के साथ, ठीक है। तो शेषफल को क्या करेंगे हम, पहले दुगना कर देंगे, दुगना क्या होगा बाईस, और फिर कह रहा है कि दुगने के वर्ग को, इस दुगने का बाईस का वर्ग करोगे, जब बाईस का वर्ग करोगे कितना आएगा भाई चार सौ चौरासी। उसी संख्या से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या होगा, उसी संख्या मतलब तेरह से ही, अब इसे तेरह से ही विभाजित कर दो, तेरह से ही, तो शेषफल क्या बचेगा बस ये बताना आपको। तो कितनी बार कटेगा, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन उनतालीस, बच गया कितना यहाँ पे नौ चौरानवे। अब कितनी बार कटेगा, तेरह छिका अठहत्तर, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह सत्ते इक्यानवे, नाइन्टी वन, कितना बच गया भाई, तीन। तो यही जो है इसका आंसर होगा इस क्वेश्चन का, तीन जो है इसका सही जवाब होगा। ठीक है भाई, तो मेरी बात आपके समझ में आ गई होगी जो मैं समझाना चाह रहा हूँ। एक दो क्वेश्चन और करेंगे ऐसे ही और अच्छे से बात समझ में आएगी। जैसे क्वेश्चन है ये वाला, क्या कहा इसने कि यदि किसी संख्या को एक सौ उनतीस से भाग दिया जाता है तो शेष सत्ताईस बचता है। अब देखो ये हमेशा ऐसा बोलेगा किसी संख्या को, संख्या हमें पता ही नहीं, ठीक है। और यदि इस संख्या के चार गुने को छस्सी से, अच्छा ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है, अलग अलग संख्या से विभाजित कर रहा है, इसे अभी थोड़ा सा थोड़ा सा वेट करो, अभी बता रहा मैं इसको, पहले ये देखो क्वेश्चन। यदि किसी संख्या को इक्कीस से विभाजित किया जाता है तो शेष तेरह बचता है। यदि इस संख्या के वर्ग के तिगुने को उसी भाजक से, देखो ये सेम क्वेश्चन पहले जैसा, विभाजित किया जाता है तो शेष क्या होगा। अब पहले इसने क्या किया, संख्या को इक्कीस से विभाजित किया, ठीक है, तो शेषफल कितना बचा, तेरह। फिर क्या किया इन्हें, संख्या के वर्ग के तिगुने को, तो संख्या का वर्ग कर दो। अब संख्या हमारे पास नहीं है तो मैंने क्या बताया था, शेषफल को कर दो। शेषफल का तेरह का वर्ग करोगे, तेरह का वर्ग कितना होगा, वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। अब उसने कहा वर्ग के तीन गुने को, अब इसका तीन गुना कर दो, उसी संख्या से विभाजित किया जाता है। संख्या क्या थी हमारी, इक्कीस, इक्कीस से ही विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या होगा। अब यहाँ पे संख्या क्या आ गई भाई, तीन नम सत्ताईस और ये दो, तीन चंक अठारह, दो बीस, दो तीन एक तीन चार पाँच, कितना आ गया पाँच सौ सात। अब जी भी जब इस पाँच सौ सात को किससे भाग दिया जाता है, इक्कीस से, तो क्या बचेगा, बस निकाल लोगे आप तुम। इक्कीस दूनी बयालीस, कितना बच गया भाई, आठ सतासी, और इक्कीस चौक चौरासी, कितना बच गया, तीन। तो जो है इसका राइट आंसर क्या होगा, तीन इसका सही जवाब होगा। ठीक है, ऑप्शन दो गायब हो गए यहाँ पे, तो ऑप्शन जो है तीन इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल है टू नंबर्स when divided, ये हिंदी थोड़ी इसकी ख़राब होगी, हिंदी में नहीं पढ़नी भाई, ठीक है, इंग्लिश में पढ़ो। Two numbers when divided by seventeen leaves remainder thirteen and eleven respectively. भाई दो संख्याएं हैं अलग अलग, जैसे ए इसको जब डिवाइड करते हैं सत्रह से, एक मिनट, दो संख्याएं हैं, जब सत्रह से मैंने क्या किया, पहली संख्या ए को डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना बचा, तेरह। फिर वो कह रहा है कि सत्रह से जब मैं बी को डिवाइड करता हूँ, बी को, तो शेषफल कितना बचता है, ग्यारह, ठीक है। अब ये कह रहा है कि if the sum of those two numbers is divided by seventeen. अब क्या कह रहा है इसने कि नंबर्स का सम कह रहा है कि इनका सम अगर मैं डिवाइडेड कर दूं सत्रह से ही तो शेषफल क्या होगा। अब जो मैंने बताया ना संख्या ही नहीं पता, तो हम क्या करेंगे, शेषफल को ही जोड़ दो। संख्या को जोड़ रहे हैं ना, ये कह रहा है कि संख्या को जोड़ दे, तो हम क्या करेंगे, हम शेषफल को जोड़ेंगे। तो शेषफल को जोड़ दो, तो तेरह में ग्यारह ऐड करोगे कितना आ गया भाई, चौबीस। अब चौबीस को सत्रह से ही भाग कर दो। उसने कहा ना सत्रह से भाग करने पर क्या शेषफल बचेगा, सत्रह से भाग करोगे सत्रह ही कम सत्रह, कितना बच गया भाई, चार तीन सात, सात जो है इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब उस क्वेश्चन को देख लेते हैं जो अभी छोड़ा था मैंने बीच में एक, ये वाला। हाँ, ये सवाल क्या कह रहा है, यदि किसी संख्या को एक सौ उनतीस से भाग दिया जाता है तो शेष सत्ताईस बचता है। यदि इसी संख्या को एक के चार गुने को, कितने गुने को, चार गुने को छस्सी से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या होगा। तो सबसे पहले क्या करोगे भाई, देखो सवाल तो ये भी ऐसे ही हो जाएगा। उसने क्या कहा, एक सौ उनतीस से भाग दिया जाता है तो शेष सत्ताईस बचता है। अब संख्या की अगर मैं बात करूँ शेषफल पर मैं याद है ना, तो संख्या कैसे निकल निकलेगी, संख्या बराबर क्या होगी, एक सौ उनतीस और मान लो भागफल क्या है के, तो संख्या क्या हो जाएगी एक सौ उनतीस के प्लस सत्ताईस, ठीक है। अगर भागफल को मैं के मान लूँ तो संख्या क्या हो जाएगी एक सौ उनतीस के प्लस सत्ताईस, जो शेषफल है जोड़ दो। अब क्या कह रहा है कि यदि इस संख्या के चार गुने को, अब इस संख्या का क्या कर दो चार गुना, इसका चार गुना को छियासी से विभाजित किया जाता है, ठीक है, छियासी से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या होगा। अब चार गुना कर दिया, अब चार की गुना किसमें हो जाएगी एक सौ उनतीस में प्लस सत्ताईस गुना में चार, ठीक है। अब इसको किससे डिवाइड करना है हमें, छियासी से। देखो यहाँ पे इसलिए करना पड़ा क्योंकि यहाँ पे जो भागफल था वो अलग एक सौ उनतीस, यहाँ पे छियासी, तो समझाने के लिए एक बार ये लिखना पड़ा ऐसे। तो जब हम छियासी से इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है, भाग देंगे, तो ये देखो एक सौ उनतीस क्या होता है, एक सौ उनतीस बाई एक सौ उनतीस किसके बराबर है, तैंतालीस गुना तीन के, और छियासी क्या है, छियासी बराबर है तैंतालीस गुना दो के, ठीक है। इतनी सी बात सबको पता लग गई होगी। तो जब हम डिवाइड करेंगे इसको तो अलग अलग कर लो भाई, तो छियासी से ये वाली संख्या तो पूरी पूरी कट जाएगी, क्योंकि ये क्या होगा, ये तीन गुना तैंतालीस, और छियासी को लिख दूँ मैं क्या, तैंतालीस गुना दो, तो तैंतालीस से तैंतालीस कट गया, इस दो से दो दूनी चार कट गया, ठीक है। तो पहले वाली टर्म तो पूरी पूरी डिवाइड होगी, बच गया क्या हमारे पास, सिर्फ ये बचेगा सत्ताईस गुना चार, और इसको डिवाइड कर दोगे तुम छियासी से तो शेषफल क्या होगा ये निकाल लो बस अब, ठीक है।
देखो हुआ तो इसमें भी वही है कि हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, शेषफल को, शेषफल सत्ताईस जो है ना शेषफल, इसका चार गुना कर दिया और बस उसे ही डिवाइड कर लो, आंसर आ जाएगा। तो सत्ताईस चौक कितना होगा, हम्म, पच्चीस चौका सौ, एक सौ आठ, एक सौ आठ ही होगा ना भाई, जल्दी बताओगे मुझे कैलकुलेट करके। चार दूनी आठ और पच्चीस चौका सौ, हाँ बिल्कुल सही है। अब इससे जब डिवाइड करोगे तो एक ही बार चलेगा टेबल पे, तो यहाँ पे कितना बचेगा भाई दो, और इधर कितना बचेगा दो, बाईस। तो जो है बाईस इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन number बी, ये ऑप्शन number बी बाईस इसका जो होगा सही जवाब होगा। अब बढ़ते हैं, हम्म, एक ये चीज़ समझानी थी, ठीक है। अब ये क्या है कि मान लो ये क्या कहते हैं कि किसी संख्या को x से डिवाइड किया जाता है, कोई संख्या है हमारे पास जैसे m, कोई संख्या है m, इसको मैंने किससे डिवाइड किया x से, तो रिमाइंडर क्या बचा आर वन, ठीक है। और जब किसी दूसरी संख्या n को उसी भाजक से, ठीक है समझ रहे ना, उसी भाजक से x से ही मतलब डिवाइड करता हूँ तो रिमाइंडर क्या बचता है आर टू। और तीसरी बार क्या कह रहा है कि जब इन दोनों के जोड़ को, दोनों संख्याओं के योग को m plus N को उसी भाजक से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्या बचता है आर थ्री। और फिर आपसे पूछेगा कि इस x का मान बताओ, इस भाजक का मान बताओ कि भाज्य क्या है ये भाजक, ठीक है। तो इसका मान क्या होगा x, जब भी ये निकालना हो तो x बराबर क्या होता है भाई R one plus R two minus R three, ठीक है, ये याद रखना आपको। क्या होगा ये R one plus R two minus R three, ठीक है, ये लिखा हुआ है यहाँ पे। अब देखो क्वेश्चन इस पे कैसे पूछा जाता है। हाँ, ये क्या कहा कि when a number is divided by a certain divisor, divisor, ठीक है, किसी भाजक से भाग फल दिया, भाग दिया जाता है तो रिमाइंडर क्या बचता है forty three. If another number is divided by the same divisor it leaves remainder thirty four. If the sum of the both numbers is divided by the same divisor it gives remainder seventeen, ठीक है। तो आप क्या करोगे, डायरेक्ट निकाल लोगे इसका आंसर। अभी तो पता है मैंने, जो वो भाजक है, भाजक x, वो बराबर किसके होगा फोर्टी थ्री प्लस थर्टी फोर और माइनस में क्या करोगे सेवनटीन, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे आपका सात सात माइनस सत्रह, ठीक है, इसमें से माइनस करोगे कितना बचेगा भाई साठ, तो यही इसका राइट आंसर होगा। इतनी बात समझ में आई।
अगला सवाल देखते हैं, यदि संख्या n को दो अंकों के भाजक d से विभाजित किया जाता है तो शेष अड़सठ बचता है। यदि संख्या फाइव एन को d से विभाजित किया जाता है तो शेष आठ बचता है। D का मान बताओ क्या होगा। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ो एक बार ध्यान से भाई, उसके बाद देखो ये क्या पूछ रहा है। ये कह रहा है कि एक दो अंकों के भाजक से d को विभाजित किया जाता है, नहीं संख्या n को d से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या बचता है, सिक्सटी एट। इसका मतलब क्या है भाई, जो संख्या होगी अगर शेषफल सिक्सटी एट बच रहा, इसका मतलब संख्या जो है वो सिक्सटी एट से तो बड़ी होगी। इतनी बात समझ में आई आपके? मान लो अगर वो संख्या जो है सिक्सटी एट से छोटी होती तो ये एक बार और चल जाता इस पर, एक बार और पहाड़ चल जाता। मान लो ये अड़सठ है, अगर संख्या होती हमारी क्या, संख्या हमारी चालीस होती तो हम एक बार और चला देते ना इस पर टेबल, तो शेषफल बचता अट्ठाईस। ठीक, इसका मतलब जो संख्या है ना वो अड़सठ से तो बड़ी है, तभी तो अड़सठ रिमाइंडर बचा, तभी तो शेष बचा। उसके बाद कहा यदि पाँच एन मतलब संख्या का पाँच गुना, पाँच एन को डी से विभाजित किया जाता है। मैंने क्या बताया था, जब भी संख्या का पाँच गुना करे तुम क्या करो, शेषफल का पाँच गुना कर दो, तो इसका पाँच गुना कितना हो जाएगा, छः पंजे तीस, आठ पंजे चालीस, कितना आ गया तीन सौ चालीस। अब ये क्या बोल रहा है कि संख्या के पाँच गुने को divided by it gives remainder eight. ठीक है, ये क्या कह रहा है कि संख्या के पाँच गुने को जब उसी संख्या से उसी उसी डी से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या बचता है, आठ। ठीक है, अब शेषफल कितना बच रहा, आठ। तो जब इसे तीन सौ चालीस को डिवाइड किया मैंने तो शेषफल बचा आठ। तो अगर मैं इसमें से आठ घटा दूं तो क्या बचा यहाँ पे तीन सौ बत्तीस, मतलब तीन सौ बत्तीस उससे पूरा पूरा कट जाएगा। समझ में आई ये बात भाई, तीन सौ बत्तीस जो है उससे पूरा पूरा कट रहा होगा तभी तो शेषफल आठ बच रहा है। तो अगर तीन सौ बत्तीस उससे कट रहा है, ठीक है, तो संख्या जो है इसी का कोई वो होगी गुणनखंड, इसी का कोई फैक्टर होगी। अब तीन सौ बत्तीस को तोड़ दो तो कितने में टूटेगा, दो गुना, यहाँ पे कितना आ जाएगा एक सौ, डेढ़ सौ प्लस सोलह, कितना आ गया भाई वन सिक्सटी सिक्स, एक सौ छियासठ। अब ये तो तीन अंकों की संख्या है, उसने कहा है मुझे कि डी जो है दो अंकों का भाजक है, दो अंकों का, तो एक बार और तोड़ दो इसे भाई, तो कितना आ जाएगा भाई इधर चार गुना एट्टी थ्री, तिरासी, इसका आधा करोगे तिरासी। अब तिरासी आ गया। अब देखो संख्या लेनी थी मुझे अड़सठ से तो बड़ी होनी चाहिए और दो अंकों की होनी चाहिए, तो तिरासी होगी, तो यही इसका सही जवाब है, तिरासी, ऑप्शन नंबर ए। समझ में आया? थोड़ा सा डिफिकल्ट सा सवाल है, एक बार और देख लेना भाई क्या एक्सप्लेन किया मैंने, अच्छे से समझ में आ जाएगा।
अगला सवाल क्या कह रहा है कि यदि संख्या n को दो अंकों के भाजक d से विभाजित किया जाता है तो शेष बावन होता है। यदि बावन को d से विभाजित किया जाता है तो शेष चार होता है, तो d के कितने मान संभव है? देखो ये भी सेम ही क्वेश्चन है बिल्कुल, और अच्छे से समझ में आ जाएगा। दो अंकों, इसने कहा कि n को दो अंकों के भाजक d से, यहाँ पे भी दो अंकों की है, तो शेष बावन होता है। इसका मतलब क्या है कि भाई शेषफल अगर बावन बचा है तो संख्या जो है बावन से बड़ी होगी। D का मान जो है, d जो है क्या है, बावन से बड़ा है, ठीक है, बावन से छोटा नहीं है d। अब उसने क्या कहा कि यदि फाइव एन को d से विभाजित किया जाता है तो संख्या का पाँच गुना कर रहा तो तुम क्या करो, शेषफल का पाँच गुना कर दो। कितना आ जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच दूनी दस, कितना आ गया दो सौ साठ, ठीक है। संख्या का पाँच गुना कर दिया, को डी से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या रहता है, चार। भाई शेषफल चार बच रहा है, अगर दो सौ साठ को डिवाइड कर रहे हैं हम तो शेषफल कितना बच रहा है, चार। इसका मतलब संख्या जो है इसमें से चार घटाओ, कितना बचा यहाँ पे दो सौ छप्पन। इसका मतलब जो है संख्या दो सौ छप्पन का कोई फैक्टर है। अब दो सौ छप्पन के फैक्टर करोगे तो क्या, पहले लिख दो इसे दो गुना कितना लिख सकते हैं, दो ही कम दो, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, दो गुना एक सौ अट्ठाईस, लेकिन एक सौ अट्ठाईस तीन अंकों का है तो एक बार और कर दो डिवाइड, दो गुना दो गुना क्या लिखेंगे, एक सौ अट्ठाईस को क्या लिखेंगे भाई, चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस, चौंसठ, ठीक है। तो यहाँ भाई ये चौंसठ जो है दो अंकों का आ गया, मतलब एक संख्या तो ये आ गई। फिर जैसे ही मैं एक बार और डिवाइड करूंगा इसको, दो गुना दो गुना दो गुना क्या लिख सकता हूँ मैं, बत्तीस, बत्तीस है तो दो अंकों की संख्या, लेकिन बत्तीस जो है बावन से छोटा है और संख्या क्या होगी, बावन से बड़ी होगी, ठीक है। दो अंकों की भी होनी चाहिए और बावन से बड़ी होनी चाहिए, तो सिर्फ एक ही मान ऐसा है जो दो अंकों का है भाई, है तो ये भी, लेकिन ये नहीं हो सकती संख्या, क्योंकि अगर ये संख्या होती ना तो फिर बावन पे एक बार और चल जाता पहाड़ा, ठीक है। तो एक ही संभव मान है, वो कौन सा है, चौंसठ, एक ही इसकी पॉसिबल वैल्यू है जो कि क्या है, चौंसठ, यही इसका सही जवाब होगा। तो उसने पूछा है कितने मान संभव है, तो भाई एक मान संभव है, ठीक है। अच्छा सवाल ख़त्म, बस इतने ही सवाल थे, चलो कोई नहीं, आज के लिए भाई इतना ही करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम सीखेंगे कि शेषफल कैसे निकालते हैं, ठीक है, वहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।